हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। Welcome to my channel success junction, एक कदम सफलता की ओर। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए मध्य प्रदेश के दुर्ग एवं किले। मध्य प्रदेश के पर्यटन के अंतर्गत यह एक टॉपिक है और यहाँ से प्रश्न आने ही आने वाले होते हैं और हम इसका सचित्र वर्णन करेंगे तो आपको ये देखने में भी बहुत अच्छा लगेगा और ये सारे के सारे किले आपको याद हो जाएंगे। डिटेल में जानकारी देंगे हम हर एक किले से संबंधित। तो आगे जो MPPSC का एग्जाम आने वाला है, mppolice की 4000 जो वैकेंसी आने वाली हैं, क्लियर हो गई। 7 दिन बाद उनका रूल बुक आ जाएगा, क्योंकि 155 सेंटीमीटर यहाँ पर हाइट करनी थी, इसलिए अभी थोड़ा डिले हो गया और 7 दिन बाद इसका जो है नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो आइए बिना समय गंवाए हुए चलते हैं मध्य प्रदेश के दुर्ग एवं किले की ओर। तो पहला किला है ग्वालियर का दुर्ग। तो आइए आपको हम दिखाते हैं कि ग्वालियर का दुर्ग देखने में कितना सुंदर यहाँ पर प्रतीत हो रहा है। तो देखिए ये है ग्वालियर का बेहतरीन दुर्ग, जिसे जिब्राल्टर ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। आइए पूरी जानकारी आपको देते हैं हम ग्वालियर दुर्ग के बारे में। तो देखिए ग्वालियर के किले की नींव राजा सूरज सेन द्वारा 525 ईस्वी के आसपास रखी गई थी। तो पूछा जाता है कि ग्वालियर के किले की नींव किसने रखी थी, तो ग्वालियर के किले की नींव राजा सूरज सेन के द्वारा रखी गई थी। यह किला एक पहाड़ी पर स्थित है जिसे गोपगिरी पर्वत या फिर गोपांचल पर्वत भी कहते हैं। दूसरा प्रश्न आपका यहाँ से क्लियर हुआ, इसे जिब्राल्टर ऑफ इंडिया या किलों का रतन या फिर किलों का सिरमौर भी कहते हैं। तीन बार ये प्रश्न आया हुआ है मध्य प्रदेश के एग्जाम में कि किलों का सिरमौर किसे कहा जाता है या फिर जिब्राल्टर ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है। तो ग्वालियर के दुर्ग को जिब्राल्टर ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। चलिए आगे आपको बताते हैं ग्वालियर दुर्ग के बारे में कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। तो देखिए इस दुर्ग का मुख्य निर्माण जो है 14वीं शताब्दी में राजा मानसिंह तोमर के द्वारा करवाया गया था। तो दूसरा प्रश्न आपका यहाँ से ये क्लियर हो रहा है, नींव तो राजा सूरज सेन ने रखी थी, लेकिन जो मुख्य निर्माण है वो राजा मानसिंह तोमर के द्वारा 14वीं शताब्दी में कराया गया था। तो ग्वालियर के किले में प्रवेश के 5 दरवाजे हैं। MPPSC का बहुत ही फेवरेट प्रश्न है, ये दरवाजों के नाम जरूर आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो दरवाजों के नाम के बारे में हम आपको जानकारी देते हैं कि कौन-कौन से 5 दरवाजे आपको देखने को मिलते हैं ग्वालियर दुर्ग के अंदर। तो देखिए ये है 5 दरवाजे। तो नंबर 1 पर है आलमगीर दरवाजा, फिर उसके बाद हिंडोला दरवाजा, नंबर 3 पर है गुजरी महल दरवाजा, नंबर 4 पर है भरतरी दरवाजा या फिर चतुर्भुज दरवाजा, इसी को ही कहते हैं। नंबर 5 पे है हाथी फोड़ दरवाजा। ठीक है, आइए और जानकारी देते हैं। तो देखिए तो ग्वालियर दुर्ग के अंदर बहुत ही दर्शनीय स्थल मौजूद हैं। कौन-कौन से दर्शनीय स्थल हैं वो भी जानकारी हम आपको देते हैं। तो इस दुर्ग के अन्य दर्शनीय स्थलों में बादल महल है, चतुर्भुज मंदिर है, गुजरी महल है, सास बहू का मंदिर है जिसे सहस्त्रबाहु मंदिर कहते थे, बाद में इसका जो रूप बिगड़ता गया बिगड़ता गया और सास बहू का मंदिर ये बन गया। ठीक है, और इसके अंदर जो है विष्णु मंदिर है और तेली का मंदिर है। और तेली का मंदिर तो बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है, कई बार एग्जाम्स में आया हुआ है, क्योंकि दक्षिण भारत की शैली पर बना हुआ मध्य प्रदेश में एकमात्र मंदिर कौन सा है, तो तेली का मंदिर है। कहाँ पर है, तो ग्वालियर किले में स्थित है तेली का मंदिर। बहुत बार यह प्रश्न आया हुआ है। आइए आगे चलते हैं।
तो देखिए, इस दुर्ग में स्थित मान मंदिर और गुजरी महल जो है वो राजा मानसिंह द्वारा निर्माण कराया गया था। ये जो दो महल हैं उनका निर्माण राजा मानसिंह तोमर ने करवाया था। तो नंबर दूसरे पर आने वाला है गुजरी महल। तो आइए गुजरी महल के बारे में आपको जानकारी देते हैं और गुजरी महल का ये चित्र आप देख सकते हैं। देखिए ये क्या है, ग्वालियर के दुर्ग के बगल में स्थित है। तो ये जो चित्र लिया गया है वो ग्वालियर के दुर्ग के ऊपर से लिया गया है। यह एक जो आपका गुजरी महल दिख रहा है बहुत ही सुंदर यह महल है। मुख्य रूप से ये जो है ये संग्रहालय है। ये आपको यहाँ पर जो बीच में गोल गोल दिख रहा है इसमें सीढ़ियाँ हैं नीचे जाने के लिए। तो नीचे जो तलघर है उस तलघर में आप जाएंगे तो आपको वहाँ पर बहुत सारी पुरानी तोपें जो हैं और तलवार जो हैं और बकनखे जो होते हैं, सारी रक्षा सामग्रियाँ जो पुराने राजाओं की होती थीं वो सारी इस दुर्ग, इस जो गुजरी महल है इसके अंतर्गत रखी गई हैं। बहुत सारे सिक्के भी आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं जो बगल बगल में आपको दिखाई दे रहा है। ये सारे सिक्कों के निर्माण, सिक्के यहाँ पर रखे गए हैं संग्रहालय के अंतर्गत। और ये जो बीच में आपको गोल सा दिख रहा है ये सीढ़ियाँ हैं अंदर जाने के लिए, ठीक है। आइए पूरी जानकारी आपको देते हैं हम गुजरी महल के बारे में। देखिए ग्वालियर में स्थित गुजरी महल भारत के प्रसिद्ध पुरातात्विक संग्रहालयों में से एक है। जैसा कि हमने आपको बताया कि जो पुराने यहाँ पर हथियार हैं वो यहाँ पर रखे गए हैं गुजरी महल के अंदर। देखिए इस महल का निर्माण राजा मानसिंह तोमर द्वारा अपनी पत्नी मृगनयनी के लिए करवाया गया था, ठीक है, जो गुजर वंश से संबंधित थी। तो गुजर वंश की जो रानी थी, जो इनकी पत्नी थी मानसिंह तोमर की, वो मृगनयनी थी। तो उनके लिए यहाँ पर इस, इसका निर्माण कराया गया था। 1922 में पुरातत्व विभाग द्वारा इस इसे जो है संग्रहालय में बदल दिया गया। कब? 1922 में पुरातत्व जो संग्रहालय, पुरातत्व विभाग होता है उसको सौंप दिया गया और उन्होंने इसको संग्रहालय में बदल दिया था। आइए चलते हैं अगले दुर्ग की ओर। तो अगला इसमें है मान मंदिर का महल। तीसरे नंबर पर है मान मंदिर का महल। देखिए गोल्डन कलर का, अगर आप जब ग्वालियर किले पर जाएंगे तो शाम को अगर आप पाँच से छः के बीच में जाते हैं, जब सूर्य अस्त होता रहता है तो उसकी किरण पड़ती है जब मान मंदिर महल पर, तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आपको दिख, आप खुद भी देख सकते हैं कितना सुंदर यहाँ पर दिखाई दे रहा है मान मंदिर का महल। तो आइए पूरी जानकारी आपको देते हैं मान मंदिर महल के बारे में। देखिए इसे चौदह सौ छियासी से पंद्रह सौ सतासी के बीच ग्वालियर के प्रतापी राजा मान सिंह तोमर के द्वारा बनवाया गया था। जैसे हमने आपको बताया कि मुख्य निर्माण जो है ग्वालियर किले का मान सिंह तोमर के द्वारा ही करवाया गया था। तो जो मान मंदिर है या मान मंदिर महल है उसका निर्माण भी मान सिंह तोमर के द्वारा करवाया गया था। देखिए उनके शासनकाल को ग्वालियर का स्वर्ण युग कहा जाता है, क्योंकि बहुत सारे निर्माण कार्य हुए यहाँ पर मान मंदिर, मान सिंह राजा के द्वारा। जैसे गुजरी महल बनवाया गया, मान मंदिर बनवाया गया, तो मान सिंह तोमर द्वारा ही ध्रुपद गायन शैली का निर्माण किया गया, जिसे मर्दाना गीत शैली भी कहते हैं। तो संगीत करने में भी बहुत ही मशहूर थे यहाँ पर मान सिंह तोमर, तो उन्हीं के द्वारा यहाँ पर ध्रुपद गायन शैली का निर्माण किया गया था और इसी को मर्दाना गीत कहते हैं। M P का फेवरेट प्रश्न है कि मर्दाना गीत कौन सी एक शैली को कहते हैं? तो ध्रुपद गायन शैली को ही मर्दाना गीत भी कहते हैं। आइए और आगे आपको जानकारी देते हैं। तो इस महल के तहखाने में एक कैदखाना है। इतिहास कहता है कि औरंगजेब ने यहाँ अपने भाई मुराद को कैद करके रखा था और बाद में मुराद की मृत्यु करवा दी थी। तो ग्वालियर के दुर्ग के अंदर जब आप घूमने जाएंगे तो मान मंदिर के अंदर जब आप जाएंगे तो नीचे जो है एक तहखाना स्थित है। तो इसी तहखाने में औरंगजेब ने अपने भाई मुराद को कैद करके रखवाया था और बाद में यहीं पर उसकी मृत्यु करवा दी गई थी मुराद की। और देखिए तो जौहर कुंड और सूरज कुंड भी इसी महल के अंतर्गत स्थित हैं। आपको जौहर कुंड और सूरज कुंड भी देखने को मिल जाएंगे मान मंदिर महल के अंतर्गत। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो एक बार लाइक के बटन पर प्रेस जरूर कर दीजिएगा। आइए अगले किले की ओर चलते हैं। तो चौथे नंबर का किला है धार का किला। आइए धार के किले के बारे में आपको जानकारी देते हैं और चित्र दिखाते हैं आपको धार के किले का। तो ये देखिए, खूबसूरत हरियाली से निर्मित यह है धार का किला। तो मध्य प्रदेश के पश्चिमी भाग में धार का किला स्थित है। तो चित्र भी आप देख सकते हैं, हरियाली आपको यहाँ पर भरपूर देखने को मिलने वाली है धार के किले के अंतर्गत। देखिए, धार शहर में एक छोटी सी पहाड़ी पर यह किला निर्मित है। दक्षिण विजय के दौरान 1344 में मोहम्मद बिन तुगलक इस किले का निर्माण करवाया था। तो मोहम्मद बिन तुगलक ने 1344 में धार के किले का निर्माण करवाया था। ये प्रश्न व्यापम में कई बार पूछा गया कि धार के किले का निर्माण किसने करवाया था, तो 1344 में मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा इस किले का निर्माण करवाया गया था। आइए आपको आगे जानकारी देते हैं। तो देखिए, इस किले का सर्वाधिक प्राचीन स्थल खरबूजा महल है। तो वे बहुत ही महत्वपूर्ण यह प्रश्न है कि खरबूजा महल कहाँ पर स्थित है, तो धार में स्थित है खरबूजा महल। अगर आपने एमपी के एग्जाम्स दिए होंगे तो ये प्रश्न जो हम आपको बता रहे हैं कई बार आपके सामने आए होंगे। पटवारी के एग्जाम्स की बात कर लेते हैं हम, mppolice की बात करते हैं, तो कई बार ये प्रश्न रिपीट होकर के आए हैं। धार के किले में स्थित है खरबूजा महल। देखिए, पेशवा बाजीराव का जन्म भी इसी किले में हुआ था। तो पेशवा बाजीराव जिन्हें लड़ाका पेशवा कहते हैं, आपने एक मूवी भी देखी होगी बाजीराव मस्तानी, तो उसमें जो बाजीराव हैं उन बाजीराव का जो है जन्म यहीं पर हुआ था। कहाँ पर? धार के किले में। और मृत्यु भी जो है मध्य प्रदेश में हुई थी। तो कहाँ पर हुई थी, अगर आपने मूवी पूरी देखी होगी तो नर्मदा नदी के किनारे वहाँ पर मृत्यु हुई थी पेशवा बाजीराव की। तो इस तरह हम बता सकते हैं आपको, आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है किस एक मराठा पेशवा की जन्म भी यहाँ पर मध्य प्रदेश में हुआ था और मृत्यु भी मध्य प्रदेश में हुई थी। तो पेशवा बाजीराव का जन्म भी मध्य प्रदेश में हुआ था और मृत्यु भी मध्य प्रदेश में ही हुई थी। तो ये महत्वपूर्ण टॉपिक आपको हम बता रहे हैं, महत्वपूर्ण ये जानकारी आपको ऐसी ही जानकारी Success Junction पर मिलती रहेंगी, क्योंकि अब जो प्रश्न है वो घुमा करके आने वाले हैं। कॉम्पिटिशन का लेवल बहुत ही हाई हो चुका है। आइए चलते हैं पाँचवें नंबर के किले की ओर। तो ये है असीरगढ़ का किला।
इस किले का नाम सुनते ही आपको याद आ जाता होगा अकबर के बारे में। तो अकबर ने इस किले को सोने की चाबी से खोला था और ये अकबर की अंतिम विजय थी असीरगढ़ का किला। उसके बाद में अकबर चला गया था आगरा, जहां पर उसकी मृत्यु हो गई थी। तो आइए पूरी जानकारी आपको देते हैं। तो ये किला आपको दिख रहा है पर्यटन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है ये असीरगढ़ का किला। तो कहाँ पर स्थित है, अगर आप घूमने भी जाना चाहते हैं तो मध्य प्रदेश आइए और किलों को जरूर घूम करके जाइएगा। तो आपको बताते हैं कहाँ पर स्थित है असीरगढ़ का किला। तो देखिए, असीरगढ़ का किला बुरहानपुर जिले में स्थित है। यह किला एक पहाड़ी पर निर्मित है जिसका निर्माण आशा अहीर नामक अहीर राजा ने करवाया था। यह भी प्रश्न कई बार परीक्षाओं में आया हुआ है कि जो आपका असीरगढ़ का किला, इसका निर्माण किसने कराया था? तो राजा आशा अहीर ने इस किले का निर्माण कराया था। आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे जितने भी किले हैं वो सारे के सारे किले किसी न किसी पहाड़ी पर स्थित हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, आशा अहीर ने इस किले का निर्माण करवाया था। तो देखिए, इस किले के अंदर आशा देवी की प्रतिमा और मंदिर भी स्थित है। यह एक अभेद किला है। कई बार आपने अपने इतिहास में अगर पढ़ा होगा तो असीरगढ़ के किले को एक अभेद किला माना गया है, क्योंकि बहुत ही ऊंची पहाड़ी पर स्थित है और बहुत ही दुर्गम मार्ग है यहाँ का, यहाँ तक पहुँचने का, ठीक है। इसे दक्षिण का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। रेलवे का ये फेवरेट प्रश्न है कि दक्षिण का प्रवेश द्वार किस एक किले को कहा जाता है? तो असीरगढ़ के किले को दक्षिण का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। इसी किले को बाब ए दक्कन भी कहा जाता है और इस किले का जो है वर्णन बाब ए दक्कन के नाम से तुजुके बाबरी नामक ग्रंथ में लिखा हुआ है, जिसका निर्माण बाबर ने खुद किया था। अपनी जब आत्मकथा लिखी थी तो इस किले को, असीरगढ़ के किले को बाबर ने बाब ए दक्कन के नाम से पुकारा था। तो आपसे पूछा जा सकता है बाब ए दक्कन किस एक किले का निर्माण है, किस एक किले का नाम है? तो असीरगढ़ के किले का नाम ही है बाब ए दक्कन। तो किसने यहाँ पर बोला था बाब ए दक्कन? तो बाबर ने इसको बाब ए दक्कन से संबोधित किया था। तो देखिए, अकबर का अंतिम विजय अभियान असीरगढ़ के किला ही था, जैसा कि हमने आपको बताया था। तो प्रश्न आया हुआ है कि सोने की चाबी से किस किले को अकबर ने खोला था? तो असीरगढ़ के किले को सोने की चाबी से अकबर ने खोला था। असीरगढ़ के किले में ही मुमताज महल की प्रसव काल के दौरान मृत्यु हो गई थी। तो देखिए, मृत्यु मुमताज महल की यहीं पर हुई थी। बाद में उन्हें बुरहानपुर ले जाया गया था, जहां पर उनकी कब्र बनाई गई थी। और उसके बाद जब ताजमहल का निर्माण हो गया था तब फिर यहाँ पर जो कब्र है मुमताज महल की, उनको जो है बुरहानपुर से लेकर के ताजमहल में जाकर दफना दिया गया था और वहाँ पर नई कब्र बनाई गई थी मुमताज महल की। तो मुमताज महल की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो असीरगढ़ के किले में ही मुमताज महल की प्रसव काल के दौरान मृत्यु हो गई थी। आइए और आपको जानकारी देते हैं। तो देखिए, एक और प्रसिद्ध किला है गिन्नौरगढ़ का किला। बहुत ही फेमस किला है और ये हरियाली के बीच स्थित है, आपको दिखाई भी दे रहा होगा। छोटा सा ही किला है, लेकिन कितनी इसकी चारों तरफ कितनी ज़्यादा हरियाली आपको देखने को मिलने वाली है। तो यह किला भोपाल से 60 किलोमीटर दूर रायसेन जिले में स्थित है। प्रश्न ये आया हुआ है कि गिन्नौरगढ़ का किला कहाँ पर स्थित है? तो रायसेन जिले में स्थित है, जो कि भोपाल से 60 किलोमीटर की दूरी पर है। और यहाँ पर एक प्रमुख बहुत ही फेमस तथ्य है, उसकी जानकारी हम आपको देने वाले हैं आगे। आइए देखते हैं।
देखिए, इस किले का निर्माण महाराजा उदयवर्मन ने करवाया था। इस किले के पास से ही अजनार नदी बहती है। तो कौन सी नदी यहाँ पर बहती है इस किले के पास से? तो अजनार नदी गिन्नौरगढ़ के किले के पास से बहती है। प्रश्न आया हुआ है कि अजनार नदी, नदी कहाँ पर स्थित है? तो अजनार अजनार नदी जो है वो आपकी रायसेन में स्थित है, रायसेन से होकर गुजरती है, गिन्नौरगढ़ के किले के पास से ही होकर गुजरती है। तो यह किला अपने आसपास तोतों के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा तोते हैं, सैकड़ों की तादाद में यहाँ पर तोते हैं। देखिए, जहाँ पर हरियाली होगी वहाँ पर पक्षी होंगे, सीधी सी बात है। तो गिन्नौरगढ़ का किला जैसा कि आपने चित्र में देखा हुआ है, कितनी सारी हरियाली आपको चारों तरफ देखने को मिल रही है। तो इसीलिए यहाँ पर बहुत ही तादाद में तोते आते हैं। खूबसूरत लगता है यह दृश्य जब आप देखने जाएंगे गिन्नौरगढ़ के किले को। तो फेमस प्रश्न है, अपने तोतों के लिए कौन सा किला प्रसिद्ध है? तो गिन्नौरगढ़ का किला अपने तोतों के लिए प्रसिद्ध है। और ये मध्य प्रदेश व्यापम का बहुत ही फेमस और फेवरेट प्रश्न है। आपसे जरूर पूछते हैं कि कौन सा किला तोतों के लिए प्रसिद्ध है। आइए आपको आगे जानकारी देते हैं। तो सातवें नंबर का किला आने वाला है रायसेन का किला। तो रायसेन का किला आपको दिखाई दे रहा है, देखिए रायसेन फोर्ट कितना खूबसूरत लग रहा है, गोल्डन कलर आपको दिखाई देता है। देखिए ये किला भी एक पहाड़ी के ऊपर स्थित है। तो जैसा हमने आपको बताया था, सारे के सारे किले पहाड़ियों के ऊपर स्थित किए जाते थे, जिससे आसानी से यहाँ पर राजकाज में शासन हो, शासन करने में आसानी हो, साथ ही साथ में युद्ध काल के दौरान भी फायदा मिलता था अगर आ, ये जो किले हैं इनका निर्माण पहाड़ी के ऊपर किया जाता था। तो आइए पूरी जानकारी आपको देते हैं हम रायसेन के किले के बारे में। तो देखिए, यह किला मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है। इस किले का निर्माण राजा राजबसंती ने 16वीं शताब्दी में कराया गया था। तो बहुत ही फेमस प्रश्न है कि रायसेन के किले का निर्माण किसने करवाया था? तो राजा राजबसंती ने करवाया था। कब? 16वीं शताब्दी में। इस किले के अंदर बादल महल, राजा रोहित महल और इत्रदाल महल स्थित हैं। जब हम आपको जानकारी देंगे यहाँ पर पर्यटन के अंतर्गत, तब हम आपको बताएंगे कि ये सारे महल कहाँ पर स्थित हैं। तो रायसेन के अंतर्गत जो रायसेन का किला है वहाँ पर स्थित हैं बादल महल, राजा रोहित महल और इत्रदार महल। महलों से संबंधित प्रश्न आपको जरूर देखने को मिलने वाले हैं आगामी जो jail prahari और मध्य प्रदेश पुलिस का एग्जाम आने वाला है। इसी किले के अंतर्गत एक दरगाह स्थित है और यहाँ पर सर्वाधिक चालीस बावड़ियाँ हैं। देखिए बावड़ियाँ क्या होती हैं, तो एक किले के अंदर एक कुओं का निर्माण करा दिया जाता था, जिससे कृषि में यहाँ पर फ़ायदा मिलता था। जब बारिश होती थी तो बावड़ियों के अंदर पानी भर जाता था और उसके बाद उसको नहरों के माध्यम से यहाँ पर रायसेन राज्य में पहुँचा दिया जाता था, जिससे कृषि करने में आसानी होती थी। तो ये जल संगठन का एक बहुत ही महत्वपूर्ण उदाहरण है आपका, कौन सा? तो ये जो रायसेन का किला है जिसमें चालीस बावड़ियाँ स्थित हैं। चलिए आगे आपको जानकारी देते हैं। तो देखिए, शेर शाह सूरी ने इस किले को जीतने के लिए तांबे के सिक्कों को गलवा करके तोपें बनवाई थी, जिसकी बदौलत ही उसे यहाँ पर जीत नसीब हुई थी। तो शेरशाह सूरी ने क्या किया था, ये किला बहुत ही दुर्गम था उस समय जीतने के लिए और बहुत ही महत्वपूर्ण था। तो उसने क्या किया था कि जो उसके पास तांबे के जितने सिक्के थे उन सारे सिक्कों को गलवा दिया और उसका, उसके द्वारा तोपों का निर्माण करवाया और उस तोपों की मदद से इस किले को जीता था, तभी उसको जीत नसीब हुई थी। हालांकि कहा जाता है कि पंद्रह सौ तैंतालीस ईस्वी में इसे जीतने के लिए शेरशाह ने धोखे का सहारा लिया था। तो पहले तो धोखा होता ही था यहाँ पर, अगर धोखा नहीं होता तो भारत कभी गुलाम नहीं होता। तो धोखे की वजह से यहाँ पर जीता था शेरशाह सूरी ने। देखिए, एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको देने वाले हैं। तो देखिए, उस समय इस किले पर राजा पूरणमल का शासन था। उन्हें जैसे ही पता चला कि उनके साथ धोखा हुआ है तो उन्होंने अपने दुश्मनों से अपनी पत्नी रानी रत्नावली को बचाने के लिए उनका सिर खुद ही काट दिया था। देखिए, यहाँ पर उनको पता चल गया कि धोखा हो चुका उनके साथ में और उनकी हार तय है। तो उनको पता था कि कितने वहशी दरिंदे होते हैं जो यहाँ पर आपके तुर्क लोग आते थे, मुगल लोग आते थे। तो उनको ये बात पता थी कि अगर वो जीतने के बाद में हमारे महल में आएंगे तो बहुत ही दुर्दशा यहाँ पर करेंगे दासियों की, रानियों की। तो उन्होंने क्या किया, अपनी पत्नी का जो है सिर खुद ही कलम कर दिया था, छः इंच छोटा कर दिया था, ठीक है। उसके बाद में वो लड़ने गए थे युद्धभूमि में, जहां वो मतलब शहीद हो गए थे, लेकिन उन्होंने उससे पहले अपनी रानी का सिर कलम कर दिया था। तो आपसे पूछा जा सकता है कि किस राजा ने यहाँ पर युद्ध में जाने से पहले अपनी रानी का सिर कलम कर दिया था? तो राजा पूरणमल ने यहाँ पर युद्ध में जाने से पहले अपनी रानी का सिर कलम कर दिया था, क्यों क्योंकि उनके साथ धोखा हुआ था, उन्हें पता था कि हमारी हार तय है। ऐसे ही प्रश्न कई बार घुमा करके पूछ लिए जाते हैं, बहुत कठिन प्रश्न लगते हैं ये आपको, क्योंकि आपने नॉर्मल प्रश्न तो पढ़े हुए हैं, लेकिन ये जो प्रश्न है बहुत डीपली हैं और एम पी पी भी ऐसे ही प्रश्नों को जरूर पूछता है। MPSI में तो ऐसे ही ऐसे प्रश्न आते हैं, ठीक है, और एक एक नंबर से यहाँ पर लोगों का सिलेक्शन रुक जाता है। तो इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखिए और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, और अगर आप चाहते हैं अपने किसी चाहने वाले का सिलेक्शन हो जाए तो उसके पास इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। आइए चलते हैं आगे, जानकारी आपको देते हैं। तो देखिए, यह है चंदेरी का किला। इससे भी संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियां हम आपको देने के वाले हैं। तो चंदेरी का किला ये भी एक पहाड़ी पर स्थित है। कितना खूबसूरत दृश्य आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। चंदेरी का किला, राजा मेदिनी राय आपको याद होंगे। तो आइए पूरी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। तो देखिए, चंदेरी का किला वर्तमान अशोकनगर जिले में आता है। 2003 से पहले यह गुना जिले में आया करता था। तो जैसा कि आपको पता है 2003 में अशोकनगर से अलग करके एक नया जिला जो है गुना बना दिया गया था। गुना से अलग करके अशोकनगर बना दिया गया था 2003 में। तो अब ये जो किला है वो अशोकनगर के अंतर्गत आने लगा है। यह किला बेतवा नदी के किनारे स्थित है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि यह किला कौन सी नदी के किनारे स्थित है, तो बेतवा नदी के किनारे स्थित है चंदेरी का किला, ठीक है। इस किले का निर्माण 11वीं शताब्दी में प्रतिहार नरेश राजा कीर्तिपाल के द्वारा करवाया गया था। तो कीर्तिपाल राजा को आप जरूर याद रखिएगा। तो इस किले का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था, चंदेरी के किले का निर्माण? तो राजा कीर्तिपाल के द्वारा करवाया गया था 11वीं शताब्दी में। आइए और आपको जानकारी देते हैं। तो देखिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। इस दुर्ग में जौहर कुंड, हवा महल, नौखंडा महल, खूनी दरवाजा आदि दर्शनीय स्थल स्थित हैं। कहाँ पर? तो चंदेरी के किले के अंतर्गत। रानी मणिमाला ने बाबर से बचने के लिए 29 जनवरी 1528 को जौहर कुंड में अपनी 800 दासियों के साथ जौहर कर लिया गया था। तो जैसा कि आपको पता है, राजा मेदिनी राय यहाँ पर युद्ध करने गए थे और वे हार गए थे। बाबर के साथ में युद्ध हुआ था राजा मेदिनी राय का, आपको ये युद्ध तो याद ही होंगे, ठीक है। चंदेरी का युद्ध आपको याद होगा।
तो मेदिनी राय जब वहाँ पर हार गए थे तो फिर क्या हुआ यहाँ पर, तो उनकी रानी थी रानी मणिमाला, और रानी मणिमाला को जैसे ही पता चला कि राजा मेदिनी राय हार गए हैं तो उन्होंने अपने 800 दासियों के साथ में जौहर कुंड में जाकर के जौहर कर लिया था, यहाँ पर जीवित जल समाधि ले ली थी। तो यही जौहर कुंड यहाँ पर स्थित है चंदेरी के किले के अंतर्गत। देखिए इसी दुर्ग के अंतर्गत खिलजी मंदिर स्थित है, हवा पौर स्थित है, नौखंडा महल, जामा मस्जिद, हजरत अब्दुल रहमान का मकबरा, कोसक महल, यहीं पर शहजादी का रोजा स्थित है। तो ये जो सारे प्रश्न हैं ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इनमें से ही प्रश्न आ जाते हैं। हवा पौर कहाँ पर स्थित है, अब आप कंफ्यूज हो जाएंगे, हवा पौर तो हम पहली बार सुन रहे हैं, लेकिन अगर आप Success Junction के साथ में हैं तो आपको ऐसी ही जानकारियाँ दी जाएंगी, डीपली पूरी नॉलेज दी जाएगी, जैसा कि हमने झरने वाली वीडियो में आपको छोटे से छोटे झरनों को क्लियर कराया है। एक बार अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो जा करके वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा। एमपी की अलग से प्लेलिस्ट बना दी गई है, तो उसमें आपको झरने और वो जो नदियों वाले हैं वो सारे आपको देखने को मिल जाने वाले हैं, वो सारे के सारे। तो जा करके झरने और जलप्रपात वाली वीडियो जरूर देख लीजिएगा। देखिए यहीं पर शहजादी का रोजा स्थित है, जिसे मेहरून निसा की कब्र कहा जाता है। तो कई बार पूछा गया है कि शहजादी का रोजा किसकी कब्र है, तो मेहरून निसा की कब्र है शहजादी का रोजा। कहाँ पर स्थित है, तो चंदेरी के दुर्ग के अंतर्गत स्थित है, और कोसक महल भी इसी दुर्ग के अंतर्गत स्थित है। तो कई बार आपसे प्रश्न पूछा गया है और ये प्रश्न घूम करके आने वाले हैं आगामी की परीक्षाओं में। आइए अगले किले की ओर चलते हैं। तो देखिए बहुत ही फेमस किला है बांधवगढ़ का किला, ठीक है। तो देखिए सफ़ेद पत्थरों से निर्माण निर्माण कराया गया है और अगर आप चांदनी रात में इसको देखते हैं तो बहुत ही सुंदर यहाँ पर दिखने वाला है बांधवगढ़ का किला। तो ये जो आपको फोटो दिखाई दे रही है ये बांधवगढ़ के किले की, ये कितना खूबसूरत किला है, ये सफ़ेद पत्थरों से निर्माण कराया गया है बांधवगढ़ के किले का। तो देखिए आपको जानकारी देते हैं। तो बांधवगढ़ किला वर्तमान उमरिया जिले के अंतर्गत आता है। इसका निर्माण बघेलखंड के राजा गोविंद सिंह द्वारा चौदहवीं शताब्दी में करवाया गया था। अब यहाँ पर फेमस क्या चीज़ है, तो देखिए यहाँ पर आपको एक मूर्ति दिखाई दे रही है, भगवान विष्णु की ये मूर्ति है। तो शेषशाही तालाब जो है वो ये बांधवगढ़ के किले के अंतर्गत स्थित है और विष्णु जी का मंदिर भी यहीं पर है। तो ये जो लेटी हुई प्रतिमा, एकमात्र प्रतिमा भारत की लेटी हुई प्रतिमा बांधवगढ़ किले के अंतर्गत है विष्णु जी की। तो इससे एक कहानी इससे संबंधित है कि शाम को देखा गया, लोगों ने शेषशाही तालाब पर जो लोग घूमने आए थे उन्होंने देखा तो वहाँ पर कुछ नहीं था और रात ही रात में यहाँ पर भगवान विष्णु जी की प्रतिमा आ गई थी, लेटी हुई प्रतिमा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। लेटी हुई प्रतिमा कहाँ पर है, तो बांधवगढ़ के किले उमरिया में स्थित है लेटी हुई भगवान विष्णु की प्रतिमा। जब सुबह लोगों ने आकर के देखा तो ये भव्य प्रतिमा जो है, इतनी बड़ी प्रतिमा का कोई निर्माण तो इतनी जल्दी करवा नहीं सकता है, ना ही इतनी जल्दी कोई कहीं से ला करके रख, रख सकता है, इतनी बड़ी प्रतिमा है ये। ऊपर देखिए शेषनाग आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, विष्णु जी का यहाँ पर पूरी मूर्ति आपको दिखाई दे रही है, इसीलिए इस तालाब का नाम है शेषशाही तालाब। तो ये अचानक ही प्रकट हुई थी ये मूर्ति विष्णु जी की, ठीक है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है कि शेषशाही तालाब कहाँ पर है, तो बांधवगढ़ के किले उमरिया के अंतर्गत शेषशाही तालाब है और वहीं पर भगवान विष्णु जी की लेटी हुई प्रतिमा है। ये प्रश्न आपको देखने को मिलने ही वाला है कि भगवान विष्णु की लेटी हुई एकमात्र प्रतिमा कहाँ पर स्थित है, तो बांधवगढ़ के किले में स्थित है, जो कि उमरिया में स्थित है।
चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, अगले आपको किले की जानकारी देते हैं। तो देखिए, इसी किले के बगल में चरण गंगा नदी गुजरती है। तो चरण गंगा नदी कहाँ से गुजरती है? तो बांधवगढ़ के किले से गुजरती है चरण गंगा नदी। यह किला बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान के मध्य में स्थित है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ है। तो हम आपको राष्ट्रीय उद्यानों से संबंधित भी वीडियो लेकर के आएंगे, ऐसे ही सेम टू सेम वीडियो होगी, बिल्कुल सचित्र वर्णन होगा। जैसे कि हमने झरनों की वीडियो का सचित्र वर्णन किया है, सेम टू सेम हमने किलों का ऐसा सचित्र वर्णन किया है, तो ऐसे ही हम राष्ट्रीय उद्यान और नदियों का भी सचित्र वर्णन करेंगे। आपको बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो आगे देखने देखने को मिलने वाली है। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और एक बात ध्यान रखिए, नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिएगा, क्योंकि हमारी वीडियो जैसे ही आएगी आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचेगी और आप प्ले करके देख सकते हैं। फालतू में आपको ढूंढने की जरूरत ही नहीं पड़ने वाली है, तो नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिएगा। अगले किले की ओर चलते हैं। तो ये है फेमस अजयगढ़ का किला। बहुत ही बेहतरीन नक्काशी आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाली है अजयगढ़ के किले के अंतर्गत। आइए पूरी जानकारी देते हैं हम आपको अजयगढ़ के किले के बारे में। देखिए, यह क्या पन्ना की अजयगढ़ तहसील के अंतर्गत स्थित है। इस किले का निर्माण 18वीं शताब्दी में राजा अजयपाल के द्वारा करवाया गया था। इस किले के अंतर्गत राजा अमन महल भी स्थित है। तो प्रश्न jail prahari में एक बार आया हुआ था, राजा अमन महल कहाँ पर स्थित है? तो अब आपको पता चल गया राजा अमन महल कहाँ पर स्थित है। इस महल में पत्थर पर नक्काशी की गई है। तो जैसा कि आपने चित्र में देखा है, कितनी बेहतरीन, कितनी खूबसूरत नक्काशी आपको देखने को मिलने वाली है इस किले के अंतर्गत। तो इस किले पर पत्थर की नक्काशी भी की गई है। तो देखिए, टू बी कंटिन्यू लिखा हुआ है, यानी कि दस किले हमने आपको करा दिए हैं। इसके बाद और भी किले की वीडियो आने वाली है, जो कि छोटे मोटे मगर मोटे किले होंगे। जी हाँ, ऐसे किले आपको जो है परीक्षा में पूछे जाते हैं, कुछ भूले भटके जो किले होते हैं, क्योंकि ये किले ऐसे हैं जो आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे और अगर आपने ध्यान से नहीं देखा है, ध्यान से नहीं पढ़ा है, तो आपका क्वेश्चन गलत होने वाला है। किताबों की बात करें तो दस से बारह किले बहुत हद तक आपको देंगे, तो दस किले आपको बता देंगे महत्वपूर्ण, और ये हो गया आपके किलो का टॉपिक खत्म। लेकिन हम आपको देने वाले हैं कम से कम पंद्रह से बीस किले की जो है जानकारी हम आपको देने वाले हैं मध्य प्रदेश के। तो एक भी प्रश्न जो है भारतीय पर्यटन जो है मध्य प्रदेश का पर्यटन है, इससे संबंधित एक भी प्रश्न आपका गलत नहीं होगा। झरने वाली वीडियो जा करके जरूर देख लीजिएगा और अगली वीडियो हम बहुत ही जल्द लेकर के आने वाले हैं जो इसका सेकंड पार्ट होगा। तो जल्द ही मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।